28 जुलाई 2021 हमारे इतिहास का वो काला दिन है जिस दिन दिन दहाड़े एक जज की खुली सड़क पर हत्या कर दी गई। दोस्तों, धनबाद के एक जज की एक ऑटो से कुचल करके बेरहमी से हत्या की गई और इस हत्या से जुड़े हुए लोगों को खोजने में पुलिस को कई दिन लग गए। ये सिर्फ एक व्यक्ति पे किया गया हमला नहीं था, ये भारत के सबसे विश्वसनीय संस्थान न्यायपालिका पे किया गया हमला था। अगर एक जज को इस तरह राह चलते मार दिया जाएगा तो कल के दिन कोई भी उठ करके आएगा और अपने ऊपर फैसला सुनाने वाले जज को ये धमकी देगा कि जज साहब, अगर आपने मेरे खिलाफ फैसला सुनाया तो आपका भी वही अंजाम होगा। तो ये सिर्फ एक जज की हत्या नहीं है, ये प्रश्न चिन्ह है हमारी व्यवस्था के सामने, हमारे संवैधानिक तंत्र के सामने कि क्या हमारे सबसे रिस्पेक्टेबल इंस्टीट्यूशन के एक सदस्य को इस तरह से खुली सड़क पर मार दिया जाएगा और हम मुंह बाएं देखते रहेंगे? क्या हमारे अंदर ये क्षमता नहीं है कि हम उन लोगों को सज़ा दिला सकें जिन लोगों ने न्यायपालिका के ऊपर हमला किया है, जो हमको न्याय देती है? ऐसी संस्था को न्याय दिलाने के लिए हम क्या करेंगे? दोस्तों, भारत के सुप्रीम कोर्ट ने इस केस का संज्ञान लिया, सुओ मोटू इस केस को लिया और इन्होंने झारखंड राज्य के चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी को बुला करके उनसे पूछा कि इन लोगों, ऐसे अपराधियों को पकड़ने के लिए क्या किया जा रहा है। ये जज बहुत गंभीर क्रिमिनल केसेस की सुनवाई कर रहे थे, क्या उससे जुड़े हुए लोगों ने इनको आ, मारने का हिम्मत दिखाया है? ठीक है, ऐसी हिमाकत की है। राज्य पुलिस, सीबीआई और पूरे का पूरा हमारा सुरक्षा और गुप्तचर तंत्र जो है वो जुट गया और अंततः जो है हत्यारों को ढूंढ निकाला गया। लेकिन हत्या के उद्देश्य अभी भी बहुत स्पष्ट नहीं है। यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि पुलिस और प्रशासन व्यवस्था, गुप्तचर व्यवस्था, इन संस्थाओं पे न्यायपालिका का भरोसा डिगने लगा है, क्योंकि न्यायपालिका के सदस्य हमारे जजेस खुद ही सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं। और जो देश अपने न्याय न्यायाधीशों की सुरक्षा नहीं कर सकता, उस देश में आम आदमी की सुरक्षा के बारे में हम लोग क्या सोच सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से यह सवाल भी पूछा कि जिस तरह से आप रेलवे की सुरक्षा के लिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स बना सकते हैं, उस तरह से आप जजों की सुरक्षा के लिए, न्यायालय परिसर की सुरक्षा के लिए एक जुडिशियल प्रोटेक्शन फोर्स क्यों नहीं बना सकते?
अमेरिका के कई राज्यों में और कुछ विकसित देशों में jajon ki surksha के लिए अलग से फोर्स है, अलग से सुरक्षा बलों का निर्माण किया गया है, ताकि सरकार आए या जाए, ताकि स्थानीय परिस्थितियाँ जो भी हों, judge बिना डर के, बिना किसी पक्षपात के निष्पक्षता से लोगों को न्याय दे सके। क्योंकि एक शासन बिना लोकतंत्र के चल सकता है पर बिना न्याय के नहीं। तो दोस्तों, मैं हूं VIVEK Patel और इसी विषय पे बहस करने के लिए आज मैं आप लोग के सामने आया हूं। jajon ki surksha को लेकर के हमेशा से सवाल उठाए गए हैं, पर इस बार जब केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सामने कहा कि वो जजेस की सुरक्षा के लिए, न्यायालयों की सुरक्षा के लिए कोई विशेष सुरक्षा बल का निर्माण नहीं करेगी, तब समझ में आया कि केंद्र सरकार और न्यायपालिका के बीच में समझ की खाई कितनी गहरी है। भारत में jajon ki surksha के लिए वर्तमान में जो व्यवस्था है उस पर हम लोग थोड़ी सी नज़र डालते हैं। भारत में सुप्रीम कोर्ट न्यायपालिका का सबसे ऊंचा स्तर है, भारत का उच्चतम न्यायालय। सुप्रीम कोर्ट में हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश बैठते हैं, जिनको Z+ grade की Security हासिल होती है, जो कि भारत में सबसे उच्च स्तर की Security है। ठीक है, इसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीश हैं, supreme court judges, इनको वाई ग्रेड से लेकर के जेड ग्रेड की सुविधा मिलती है। ठीक है, इसके बाद अब हम लोग हाई कोर्ट पे आते हैं, जो राज्यों के न्यायालय हैं, जाहिर सी बात है ये राज्य स्तर पे हैं। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को वही सुरक्षा मिलती है जो राज्य के मुख्यमंत्री को मिलती है, स्तर तय नहीं किया गया है। और हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीश जो हैं, अदर जजेस ऑफ हाई कोर्ट, इनको जो है राज्य के किसी भी कैबिनेट मिनिस्टर जितनी सुरक्षा मिलती है। ठीक है, राज्य के कैबिनेट मंत्री के जितनी। आपके जिला judge, जिला स्तरीय जजेस में सबसे सीनियर होता है आपका जिला judge. ठीक है, एक जिला judge को चार पर्सनल Security ऑफिसर मिलते हैं, यानी कि चार बंदूकधारी गार्ड। और आपका जो अन्य judge हैं इनको एक से दो गार्ड दिए जाते हैं। ये हमारे देश में jajon ki surksha की व्यवस्था है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को Z+ grade जो Security दी जाती है, ये राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, नेशनल Security गार्ड्स के द्वारा दी जाती है। और भारत सरकार का गृह मंत्रालय जो है, ये इसके अधीन जो नेशनल Security गार्ड है, जिसमें ब्लैक कैट कमांडोज आते हैं, वो Z+ grade Security के लिए जिम्मेदार होते हैं।
जबकि केंद्र सरकार की का जो गृह मंत्रालय है, home ministry है, वो वाई ग्रेड Security जो है वो उपलब्ध कराती है। इसमें ज़्यादातर CRPF, central reserve police force के जवान जो हैं, जो कि हमारे home ministry के अंतर्गत एक अर्धसैनिक बल है, एक सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है, उसके जवान जो है यहाँ पर Security प्रोवाइड कराते हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस को। सुप्रीम कोर्ट के परिसर को भी भारत सरकार का गृह मंत्रालय सुरक्षा देता है। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस का की ही तैनाती यहाँ पे की जाती है। प्रेफरेबली दो फोर्सेस ये काम करते रहे हैं, एक CRPF central reserve police force और एक CISF central industrial security force. तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल या केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, इनमें से <coughs> कोई भी फोर्स जो है वो सुरक्षा प्रदान करती रही है पिछले काफ़ी समय से। केंद्र सरकार का गृह मंत्रालय जो है उसके अधीन आता है गुप्तचर bureau, intelligence bureau. Intelligence bureau जो है वो विभिन्न खुफिया सूचनाओं के माध्यम से आपका जजों पे आने वाले खतरों का थ्रेट असेसमेंट करता है और ये थ्रेट थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट जो है वो आपका गृह मंत्री को सौंपा जाता है और गृह मंत्रालय जो है इस थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट के हिसाब से <coughs> सुप्रीम कोर्ट के जजेस की Security को रिव्यू करता है और उनकी Security को घटाता या बढ़ाता है। गृह मंत्रालय जो है इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट के आधार पर थ्रेट असेसमेंट को राज्यों के साथ भी शेयर करता है और राज्य सरकारें भी हाई कोर्ट और अधीनस्थ कोर्ट के जजेस को जो है उसी आधार पर सुरक्षा उपलब्ध कराती हैं। ठीक है, तो थ्रेट असेसमेंट यानी खतरे के विश्लेषण का कार्य गृह मंत्रालय का है। हाई कोर्ट से लेकर के सभी जजों को, <coughs> हाई कोर्ट, जिला कोर्ट और सभी अन्य जजों को जो है आपका सुरक्षा देने का काम राज्य पुलिस का होता है। राज्य में कानून व्यवस्था और सुरक्षा का कार्य जो है वो पुलिस का है और राज्य पुलिस ही इन सभी को सुरक्षा देती है। तो केंद्र सरकार के द्वारा, गृह मंत्रालय के द्वारा जारी थ्रेट असेसमेंट के आधार पर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट के जस्टिस की सुरक्षा जो है वो बदली जा सकती है, लेकिन राज्य पुलिस ही मुख्यमंत्री के बराबर सुरक्षा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को देती है और हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीशों को कैबिनेट मंत्री के बराबर सुरक्षा देती है। ये सारा Security डिटेल स्टेट पुलिस के पास रहता है। स्टेट पुलिस जो है उसके अधीन जो आर्म्ड पुलिस आती है, जैसे कि छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ आर्म्ड पुलिस है, बिल्कुल वैसे ही राज्य पुलिस का जो सशस्त्र बल है वो जो है हाईकोर्ट परिसर को भी सुरक्षा प्रदान करता है। इसके बाद जिला जजों को जो सुरक्षा प्रदान की जाती है वो जिला स्तरीय जो रक्षित आरक्षी बटालियन है, जो रिजर्व बटालियन है, उसके जवानों को जो है यहाँ पे पीएसओ के रूप में आ, आपका पर्सनल Security ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया जाता है और अन्य जजों को भी जिला पुलिस बल के द्वारा ही यहाँ पर सुरक्षा उपलब्ध कराई जाती है। ये सभी लोग आर्म्ड होते हैं और यानी कि सशस्त्र होते हैं और जो है ये प्रयास किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा समय जो है ये सुरक्षा प्रदान करें। जिला न्यायालय और अन्य न्यायालयों की सुरक्षा का कार्य जो है वो स्थानीय पुलिस थाने का होता है। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि सुरक्षा व्यवस्था के लिए यहाँ पर राज्य पुलिस जो है वो ज़्यादा जिम्मेदार है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ एक ही जगह है, दिल्ली में।
इतनी सुरक्षा व्यवस्था होने के बावजूद भी जजेस को राउंड द क्लॉक सुरक्षा नहीं दी जा पाती है। अक्सर ये होता है कि थ्रेट असेसमेंट राज्यों के पास देर से पहुंचता है, तब तक जजों को धमकियां और खतरे आने शुरू हो जाते हैं। अक्सर ये भी देखा गया है कि राज्य पुलिस जो है वो जजों को सुरक्षा उपलब्ध कराने में लापरवाही करती है और कई बार जो है जो लोग जजों की सुरक्षा करते हैं ऐसे सुरक्षा अधिकारी प्रशिक्षित नहीं होते, ट्रेंड नहीं होते, वो इस कार्य के लिए उनको प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं मिली होती है, वो सामान्य पुलिस वाले होते हैं, तो इसलिए भी सुरक्षा प्रभावित होती है। इसके अलावा ये भी देखा गया है कि आ, बहुत सारे जजेस को जो है राउंड द क्लॉक Security नहीं मिल पाती है, जबकि बहुत सारे जजेस क्रिमिनल केसेस की सुनवाई कर रहे होते हैं जिनमें बहुत बाहुबली और आ, संगठित अपराध से जुड़े हुए लोग शामिल होते हैं। ऐसे मामलों की सुनवाई करने वाले जजों को भी पर्याप्त सुरक्षा नहीं मिल पाती है। छत्तीसगढ़ में नक्सलवादी गतिविधियों से जुड़े हुए लोगों के खिलाफ फैसला सुनाने वाले जजेस को भी पर्याप्त सुरक्षा नहीं मिल पाती है कई बार, और इससे जजों की जान को खतरा रहता है। कई बार हाई प्रोफाइल केसेस की सुनवाई करने वाले जज जो हैं, केस के फैसला सुनाने के बाद भी उनको धमकियां आती रहती हैं, क्योंकि उस फैसले की वजह से बहुत सारे लोगों पर दुष्प्रभाव पड़ा है और वो उसका बदला इनसे लेना चाहते हैं। तो कई बार जजों को लाइफ लॉन्ग Security की ज़रूरत भी महसूस होती है कि जज जो है उसने फैसला सुना दिया फिर भी उसको Security मिले, और कई बार रिटायरमेंट के बाद भी Security मिले। इसका उदाहरण है जैसे भारत के पूर्व चीफ जस्टिस हैं रंजन गोगोई, उन्होंने अयोध्या मामले में फैसला सुनाया, उनके साथ कई जजों ने सुनाया। रंजन गोगोई को रिटायरमेंट के बाद भी जेड ग्रेड की Security दी गई है, क्योंकि अयोध्या वर्डिक्ट का आ, सुनाने की वजह से, अयोध्या फैसला सुनाने की वजह से उनको कई धमकियां मिली हैं, उनकी जान को खतरा जो है वो आ, उसका जो है अंदाज़ा लगाया गया है, वही थ्रेट असेसमेंट है। तो कहीं ना कहीं जजेस को लाइफ लॉन्ग Security देने की ज़रूरत भी पड़ सकती है, जिसका असेसमेंट सिर्फ गृह मंत्रालय नहीं कर सकता, कई बार इसमें न्यायपालिका की भी राय लेनी चाहिए, पर न्यायपालिका की सुरक्षा के मामले में न्यायपालिका की राय नहीं ली जाती है। जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट ने एक बार अपने फैसले में ये कहा था कि न्यायाधीशों को जीवन भर सुरक्षा प्रदान करने के बारे में केंद्र सरकार को निर्णय लेना चाहिए, लेकिन स्वयं सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को अनुचित बताया था और इसी आधार पर केंद्र सरकार ने न्यायाधीशों की सुरक्षा के लिए कोई भी विशेष सुरक्षा बल बनाने से साफ इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा ना। न्यायालय परिसर में कई बार हिंसा की घटनाएं हुई हैं, गवाहों की हत्या की गई है, प्रतिवादियों की हत्या की गई है, इवन न्यायाधीशों पर गोलियां चली हैं। उत्तर प्रदेश में तो बार काउंसिल के अध्यक्ष को गोली मार दी गई आगरा कोर्ट में। फिल्मों में हम लोग देखते हैं कि न्यायालय परिसर में धड़ल्ले से लोग जो है हथियार लेकर के प्रवेश कर जाते हैं।
आखिरकार फिल्में समाज का ही तो आईना है। इस तरह से हम अपने जजेस की सुरक्षा को लेकर के आश्वस्त नहीं हो सकते। और ये तो हम लोग न्यायालय परिसर की बात कर रहे हैं, और जब जज घर में रहते हैं तब एक जज को जब अपने फैसले सुनाने की क्षमता की वजह से धमकियां मिलेंगी, एक जज को अपने निष्पक्षता की वजह से धमकियां मिलेंगी, तो जजेस के मन में डर आएगा और वो निष्पक्ष रूप से न्याय कैसे कर पाएंगे। और इसीलिए हम लोगों को न्यायिक सुरक्षा बल बनाने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, न्यायिक सुरक्षा बल या न्याय न्यायपालिका की सुरक्षा के लिए न्यायाधीश और न्याय न्यायिक परिसर यानी कि न्यायालयों की सुरक्षा के लिए क्या हमको विशेष बल बनाना चाहिए, इस बात को लेकर के पक्ष और विपक्ष दोनों में तर्क है। इसके पक्ष में तर्क यह दिया जाता है कि न्यायाधीश जो हैं उनके लिए विशेष न्यायिक सुरक्षा बल बनाने पर हमको क्या है कि एक डेडिकेटेड प्रोफेशनल सिक्योरिटी फोर्स मिलेगी। ये डेडिकेटेड फोर्स जो है, ये आपका ये फोर्स जो है वो विशेष रूप से न्यायाधीशों और न्यायिक परिसर की सुरक्षा के लिए प्रशिक्षित होगी और वो अपना काम अच्छे से अंजाम दे पाएंगे, क्योंकि वो इसी चीज़ के लिए प्रशिक्षित हुए हैं। इसके साथ न्यायाधीशों के ऊपर होने वाले थ्रेट असेसमेंट के लिए ये सुरक्षा बल ज़्यादा काबिल साबित होगा और सारे के सारी जानकारी इनको दी जा सकती है। ये जो फोर्स है ये न्यायालय के अधीन आएगी, इसलिए राज्य सरकारों के बीच होने वाले झगड़े से ये बच जाएंगे, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच होने वाले झगड़े से बच जाएंगे, राजनीति का इन पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, न्यायाधीश सुरक्षित रहेंगे, न्यायाधीशों के मन में डर नहीं रहेगा, तो वो निष्पक्ष रूप से फैसले सुना सकेंगे, लोगों को न्याय मिलेगा और इसी की तो ज़रूरत है। लेकिन दूसरी तरफ सरकार के भी कुछ तर्क हैं। उनका कहना है कि अलग से जुडिशियल प्रोटेक्शन फोर्स बनाना जो है ये एक तरह से आ, आ, इसमें बहुत समय, धन और श्रम बल लगेगा, जिसकी हाल ही में कोई ज़रूरत महसूस नहीं हो रही है। खर्च तो लगेगा ही लगेगा, इसके साथ में आपका राज्य सरकार का जो जजों को सुरक्षा देने का कार्य है या केंद्र सरकार के द्वारा जो जजों को सुरक्षा दी जा रही है, ये ऑलरेडी आपका इन इफेक्ट है और अभी तक प्रभावी साबित हुई है। अचानक न्यायिक सुरक्षा व्यवस्था के लिए नई फोर्स बना देने पर आपका राज्य पुलिस के साथ में उनका संघर्ष हो सकता है, स्कटल हो सकता है, ठीक है। और आपका आ, मतलब ये कहीं ना कहीं जुडिशरी को भी एक ऐसी संस्था बना देगा जो कि अपने फाइनेंस, अपने सिक्योरिटी और अपने आ, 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 आपका अपॉइंटमेंट, प्रमोशन, इन सब के ऊपर खुद का नियंत्रण रखती है। तो जुडिशरी यहाँ पे सरकार की तरह बिहेव करने लगेगी। जो काम जुडिशरी का नहीं है सिक्योरिटी फोर्सेस रखना, जो सरकार का काम है उनको सिक्योरिटी देना, ये जो संतुलन बना हुआ है वो बाधित होगा। तो इस तरह की भी आशंकाएं व्यक्त की जा रही हैं। जैसे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स इसलिए ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि रेलवे की संपत्ति एक राज्य से दूसरे राज्य में फैली है और चलती ट्रेन में सुरक्षा प्रदान करना एक कठिन काम है।
जो कि राज्य की पुलिस नहीं कर सकती। जुडिशरी, न्यायिक परिसर, न्यायाधीश, ये सब राज्य के अंदर हैं, स्थिर हैं और पुलिस जो है इनको सुरक्षा प्रदान करने के योग्य है। ऐसा तर्क जो है वो सरकार दे रही है। तो तर्क दोनों तरफ सही है, लेकिन फैसला तो यहाँ पर परिस्थितियों के आधार पर और गहन चिंतन के बाद लिया ही जाना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछें तो न्यायपालिका की सुरक्षा के लिए किसी विशेषज्ञ सुरक्षा बल का निर्माण उचित ही होगा। Thank you.